तो गाइज Manoj Dey अपने कैटेगरी में हर यूट्यूबर को कैसे पीछे छोड़ रहे हैं और वो बहुत सारे यूट्यूबर के कैसे गुरु है और उन्होंने इतनी कम उम्र में इतना बड़ा मुकाम कैसे हासिल किया, इसके पीछे तीन टिप्स है और मुझे लास्ट वाली सबसे अच्छी लगी। तो बात करते हैं टिप नंबर वन से, क्वालिटी कंटेंट क्रिएट। मतलब सपोज मान लो अगर आप टीवी पर एक ही शो को बार-बार देखते हो तो आप बोर हो जाते हो और चैनल चेंज कर देते हो। वही होता है यूट्यूब पर। अगर आप अपने चैनल पर सारे वीडियोस एक जैसे ही अपलोड करते हो तो आपकी ऑडियंस आपसे बोर हो जाती है और दूसरे किसी चैनल पर शिफ्ट हो जाती है।
इस प्रॉब्लम
को अच्छे से समझ लिया है Manoj Dey ने। इन्होंने अपनी वीडियो के अंदर क्वांटिटी से ज़्यादा क्वालिटी के ऊपर फोकस किया है और उनकी आने वाली हर वीडियो उससे पहले वीडियो से कई गुना अच्छी होती है। इसलिए क्वांटिटी से ज़्यादा क्वालिटी इम्प्रूव करनी चाहिए, तभी आपकी ऑडियंस आपके चैनल पर टिकी रहेगी। Tip number two, consistency. Guys मैं यूट्यूब पर कई सालों से काम कर रहा हूँ तो मैंने ऐसे कई चैनल देखे हैं जो बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में आए थे, पर उनकी रेगुलरली कंसिस्टेंसी न होने के कारण आज वो यूट्यूब पर नज़र भी नहीं आते। तो इसलिए आपको भी यूट्यूब पर अपने इंटरेस्ट से आना है, ना कि ऐसे जैसे आपके पास टेक चैनल से रिलेटेड दस वीडियोज़ है तो आप उस दस वीडियो के ऊपर अगर चैनल क्रिएट भी करते हो तो आपका चैनल चलेगा भी, पर वो दस वीडियो ख़त्म होने के बाद आप फिर से सोच में पड़ जाओगे कि आज किस टॉपिक पर वीडियो अपलोड करूँ। तो इसलिए आपको अपने इंटरेस्ट के ऊपर चैनल क्रिएट करना है। और Manoj Dey, इनका बचपन से ही टेक कैटेगरी में इंटरेस्ट था तो वो आज भी यूट्यूब पर अपनी पकड़ जमाए है। टिप नंबर थ्री, ऑडियंस का इंटरेस्ट। आपको भी अपने ऑडियंस का इंटरेस्ट किस में है ये समझना है। जैसे Manoj Dey स्टार्टिंग से ही यूट्यूब से रिलेटेड वीडियोस नहीं बनाते थे, स्टार्टिंग में वो स्मार्टफोन टिप्स एंड ट्रिक्स देते थे। उन्होंने कई वीडियो यूट्यूब से रिलेटेड भी अपलोड की जिन पर उन्हें ऑडियंस का अच्छा सपोर्ट मिला, तो उन्होंने समझ लिया कि उनकी ऑडियंस किस टॉपिक पर वीडियो देखना पसंद करती है। तो उन्होंने अपने ऑडियंस के इंटरेस्ट को जाना और यूट्यूब से रिलेटेड कंटेंट बनाने लगे और वो आज भी यूट्यूब से रिलेटेड ही टॉपिक बनाते हैं। उसी तरह से आपको भी ये देखना है कि आपकी ऑडियंस किस टाइप की वीडियोस देखना पसंद करती है। तो गाइज आप जान गए होंगे कि Manoj Dey इतने ग्रो कैसे हुए और उनके इतने ग्रो होने के पीछे क्या कारण है। ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Bye bye.